नव प्रभात की बेला लाए फिर से नई उमंग, परमात्म रंग संग यहाँ सजेंगे जीवन के सब रंग, सब रंग, सब रंग। आ।
नमस्कार, सुप्रभात। Sabrang में आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। मित्रों, जब से हमने जन्म लिया है, डेढ़ साल दो साल के होने से हम बोलते चले जाते हैं, लेकिन क्या बोलना है वो बहुत महत्व रखता है जीवन में, क्योंकि कहते हैं कि बोल तख्त भी दिलाता है तो वो तख्ते पर भी चढ़ा सकता है। आपके मित्रों को शत्रु भी बना सकता है तो शत्रुओं को मित्र भी बना सकता है। इसीलिए तोल कर बोलो ये कहा जाता है। इसी पर आधारित है आज का सुंदर सुवाक्य, आइए सुनते हैं।
तभी बोलो जब आपकी बोल आपकी मौन से बेहतर हो। साथियों, संकल्प, वाणी और कर्म के माध्यम से हम अपने विचारों को व्यक्त कर सकते हैं और आपको जानकर हैरानी होगी, आध्यात्मिकता में भाषण को संचार का सबसे निचला रूप माना जाता है। जब आत्मा की शक्ति कम होने लगी तो हमने विचारों को व्यक्त करने के लिए वाणी का अधिक उपयोग करना शुरू कर दिया। यदि हम मन की सही स्थिति में नहीं हैं, तो हम अपने बोलने के तरीके से कहर ढा सकते हैं। ध्यान के माध्यम से हम मौन की शक्ति को जान सकते हैं और मन के माध्यम से संवाद करने की अद्भुत क्षमता की खोज कर सकते हैं। एक बार जब हम एक शक्तिशाली और शांत मानसिकता विकसित कर लेते हैं तो हम अपने भाषण के माध्यम से दूसरों को खुश कर सकते हैं।
जीवन में शांति और सफलता के लिए सुंदर सुवाक्य, इसीलिए कहा गया है शायद कि speech is silver and silence is gold. मौन रह के हम जिस आनंद का अनुभव कर सकते हैं वो बोलकर शायद नहीं। इसलिए बहुत सोच समझकर हम अपने जीवन में आगे बढ़ें और बोल का इस्तेमाल करें। मित्रों, कहा जाता है well begin is half done. कल भी हम लोगों ने सुबह की बात की थी कि यदि सुबह की शुरुआत बहुत अच्छी होती है तो सारा दिन बहुत अच्छा होता है, और उसी के लिए ये बात कही गई है कि सुबह की शुरुआत बहुत ही अच्छे विचारों के साथ हो, अच्छे कार्यों से हो, तो सचमुच दिन भी और सारा जीवन भी बेहतर होता चलता है। तो आइए कल की कड़ी को आगे बढ़ाते हुए सुनते हैं सुबह उठने के सुंदर लाभ।
Om Shanti. Good morning friends. कहा जाता है early to bed early to rise is the best way to be healthy, wealthy and wise. हम सुबह जल्दी क्यों उठना चाहिए, ब्रह्म मुहूर्त में क्यों उठना चाहिए? ऐसा देखने में आता है कि जब हम ब्रह्म मुहूर्त अर्थात दो से छः का समय होता है वैसे तो, पर इसका जो बेस्ट टाइम, ऑप्टिमम टाइम है वो चार बजे है। अगर आप चार बजे उठते हैं तो जब आप नींद से उठते हैं तो आपकी जो ब्रेन की फ्रीक्वेंसी, जो ई ई जी पर हम जैसे हार्ट का ई सी जी करते हैं ना, ऐसा ब्रेन का ई ई जी होता है, उसमें फ्रीक्वेंसी यूजुअली हमारी डेल्टा रिदम होती है। हम डीप स्लीप से उठते हैं, हमारी फ्रीक्वेंसी दो एक एक दो तीन तक रहती है, यूजुअली मैक्सिमम चार तक रहती है। और अगर हम ऐसे समय पर मेडिटेशन करें, अर्थात योग योग या मेडिटेशन करें, तो उसका बहुत अच्छा इफेक्ट सारे दिन पर होता है। इसलिए इस समय को अमृत वेला भी कहते हैं, क्योंकि इस समय अगर आप आधा घंटा मेडिटेशन कर लेते हैं, rajyoga meditation का अभ्यास, अर्थात अपने सत्य से जुड़ जाते हैं, मैं कौन हूँ, who am I, I am a being with the human body. Om अर्थात अहम प्लस मम, अहम आत्मा मम शरीरम। ये भी आप सोच के बैठेंगे मैं एक आत्मा हूँ, I am a point of energy, twinkling star, shining star which makes the body function, है ना। और ये पॉइंट ऑफ एनर्जी, यहाँ से सात एनर्जी, ज्ञान अर्थात सत्य की समझ, पवित्रता, शांति, सत्य प्रेम, अतीन्द्रिय सुख, आनंद, और आठों शक्तियाँ, सत्य को परखने की शक्ति, यथार्थ निर्णय करने की शक्ति, विस्तार को सार में लाने की शक्ति, समेटने की शक्ति, सहन करने की शक्ति, समाने की शक्ति, सामना करने की शक्ति और सहयोग करने की शक्ति है। ये आठों शक्तियाँ जो जीवन का हर कार्य करने के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इसको सुबह सुबह परमात्मा जो इन सातों चैतन्य आत्मिक ऊर्जाओं का पावर हाउस है, उससे आप कनेक्ट, संबंध से, माता पिता, शिक्षक, सतगुरु, बंधु, सखा, साजन, सजन, बच्चा, इस तरह से डिफरेंट संबंध से उसको याद करते हैं, इसके द्वारा आनंद की स्थिति, you go beyond this this world, body and bodily world, तो उससे क्या होता है, आपके अंदर नो हार्मोन्स हाइपोथैलेमस से और आठ पिट्यूटरी से और एक पिनियल ग्लैंड से निकल आता है, बैलेंस में निकल आता है, जिस जिससे सारी बॉडी की जितनी भी बॉडी की अस्सी हज़ार अरब कोशिकाएं हैं और नीचे जो हमारी सात पिट्यूटरी ग्लैंड है, उनका फंक्शन एकदम हार्मोनाइज हो जाता है। इसलिए इस समय को अमृत वेला कहते हैं, क्योंकि इस समय ये अमृत निकलता है। अगर हारमोनी हारमोनी में, सामंजस्य में निकल जाए तो नेक्स्ट ट्वेंटी फोर आवर्स में आपका सारे शरीर की और मन की सब बीमारियां कम हो जाती हैं और सारा दिन आप शांति, प्रेम, खुशी, आनंद से बिता सकते हैं और आपका जीवन स्वयं के लिए भी सुखमय, शांतिमय और दूसरों के लिए भी शांतिमय, सुखमय हो जाता है। ओम शांति।
आध्यात्म प्रधान हमारा देश, तीर्थ यात्राएं तो यहाँ चलती ही रहती हैं, चाहे चारों धामों की हों या द्वादश ज्योतिर्लिंगमों की हों। महाशिवरात्रि पर्व हम सबके सम्मुख हैं, जो हम सबके लिए बेहद बेहद उत्साह और खुशी से भर देने वाला महापर्व है। और यही कारण है कि spiritual India में हम आपको द्वादश ज्योतिर्लिंगमों के दर्शन करा रहे हैं। कल हमने सोमनाथ के दर्शन किए, आज हम लिए चलते हैं आपको आंध्र प्रदेश में, जहां भगवान मल्लिकार्जुन जी विराजमान है। श्रीशैल पर्वत पर स्थित दक्षिण के कैलाश के नाम से विख्यात। आइए चलते हैं।
मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग मंदिर प्रसिद्ध हिंदू मंदिरों में से एक है, जो पूरी तरह से शिव परमात्मा को समर्पित है। यह मंदिर दक्षिण भारत के आंध्र प्रदेश राज्य में कृष्णा नदी के किनारे श्रीशैलम नामक पर्वत पर स्थित है। बारह ज्योतिर्लिंगों में मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग को दूसरे स्थान पर माना जाता है। आइए आज हम मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग की आध्यात्मिक शिक्षाओं को समझते हैं। हम पहले ही देख चुके हैं कि ज्योतिर्लिंग एक परमात्मा का प्रतिनिधित्व करते हैं, जो विभिन्न धर्मों में अल्लाह, यहोवा, शिव के रूप में जाना जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार शिव के दो पुत्रों के बीच इस बात को लेकर विवाद हुआ कि कौन पहले विवाह करेगा। एक प्रतियोगिता आयोजित की गई और दोनों को दुनिया का चक्कर लगाने के लिए कहा गया और जो जीतेगा वह पहले शादी करेगा। कार्तिकेयन सीधा होने के कारण दुनिया की परिक्रमा करने लगे और गणेश, जो बुद्धि में तेज थे, उन्होंने अपने माता और पिता की परिक्रमा की और दावा किया कि किसी के माता पिता की परिक्रमा करने से वही पुण्य मिलेगा जो भू परिक्रमा से प्राप्त होता है। यहाँ उल्लेखनीय बात यह है कि देवता छोटी छोटी बातों पर बहस नहीं करेंगे, जैसे कि पहले कौन शादी करेगा। इसका एक गहरा आध्यात्मिक अर्थ है, हम सभी आत्माएं परम आत्मा शिव की संतान हैं। हम बच्चों में से कोई बहुत ही मासूम और सीधे हैं, जो कार्तिकेयन द्वारा दर्शाए गए हैं, और कुछ गणेश की तरह तेज बुद्धि हैं, जो तेजी से परिणाम प्राप्त करने के लिए उपलब्ध होने पर एक वैध छोटा रास्ता अपनाएंगे। और दिलचस्प तथ्य यह है कि गणेश ने बुद्धि और सिद्धि से शादी की और दो बेटे हुए, शेम और लाभ। यह दर्शाता है कि हम किसी सांसारिक विवाह के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, बल्कि शुद्ध बुद्धि और आध्यात्मिक उपलब्धियों से विवाह करने की बात कर रहे हैं। संक्षेप में, मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग हमें बहुत महत्वपूर्ण आध्यात्मिक पाठ सिखाता है। परमात्मा, जो आपके आध्यात्मिक माता पिता हैं, उनके निर्देशों का पालन करने से आपको शुद्ध बुद्धि और आध्यात्मिक शक्तियों के रूप में असंख्य लाभ प्राप्त होंगे।
और जब बुद्धि स्पष्ट होगी तो आप ईश्वर की शिक्षाओं के छिपे और गहरे अर्थ को समझ सकेंगे और एक तेज और बुद्धिमान निर्णय ले सकेंगे। जबकि बहुत अधिक निर्दोष और सीधा होना कभी-कभी आपको धीमा कर सकता है।
ऐसा अद्भुत स्नेह और कहीं देखने को नहीं मिलता जो परमात्मा के प्रति सभी के अंदर देखने को मिलता है। ये प्रगाढ़ प्यार कैसे पैदा हुआ सभी आत्माओं के अंदर, ये सचमुच चिंतन का विषय है ना। कोई किसी से क्यों प्यार करता है, क्यों किसी पे अर्पित हो जाता है, सब कुछ करने के लिए तैयार हो जाता है। जरूर वो ऐसे होंगे, जरूर उन्होंने कुछ ऐसा सब आत्माओं के लिए किया होगा, कुछ दिव्य और श्रेष्ठ कर्तव्य जो सबके अंतर मन में अंकित है, जिसके कारण ही ये श्रद्धा भाव दिखाई देता है। ये श्रद्धा भाव क्यों है और क्यों परमात्मा इतने परम हैं, ऊंच हैं, इसी भाव को स्पष्ट कर रहे हैं आदरणीय राजयोगी सूर्य भाई जी शिव संदेश में।
हमने कभी सोचा भी नहीं था कि भगवान इस तरह आ जाएंगे। वो निराकार शिव इस कलयुग की घोर रात्रि में आकर सभी के चित्त को प्रकाशित कर देंगे। आ गए हैं वे जिन्हें हम युगों से बुलाते आए हैं। हम पुकारते थे, हे पतित पावन आओ, हे दुख हर्ता सुख करता आओ, हमारे दुख हरो। दुखी होकर सभी उसको पुकारते रहते हैं। कोई उसे पाप कटेश्वर कहता है, कोई उसे बिगड़ी बनाने वाला, कोई उसे झोली भरने वाला। अब हम सब की पुकार सुनकर वे अपना दिव्य कर्तव्य करने आ गए हैं और झोलियां भर रहे हैं ज्ञान रत्नों से, सद्बुद्धि प्रदान कर रहे हैं। सभी को पुनः संपूर्णता की ओर ले चल रहे हैं। आप सभी का हम आह्वान करते हैं, आओ उनसे मिलकर सत्य ज्ञान प्राप्त करके अपने जन्म जन्म के दुखों से मुक्त हो जाओ।
वे आ गए हैं पावन बनाने। हम ये तो बुलाते थे कि पतित पावन आओ, पर हमें ये तो नहीं पता था कि वे आकर कैसे हम पतित आत्माओं को पावन बनाएंगे। अब वे राजयोग सिखा रहे हैं। ये भारत का प्राचीन राजयोग है। इससे हम आत्माएं पावन बन रही हैं, हमारे पाप नष्ट हो रहे हैं, चित्त की दूषित वृत्तियां शुद्ध हो रही हैं, मन निर्मल हो रहा है। उनका ये प्यार भरा मिलन हमें उस प्यार के सागर के प्यार की अनुभूति दे रहा है। उसकी शांति की तरंगें हमारे चित्त को शांत करती जा रही हैं, हमारी भावनाएं बदल रही हैं। एक दूसरे के प्रति जो वैर भाव, नफरत, घृणा, तेरा मेरा स्वार्थ था, वो समाप्त होता जा रहा है और चित्त को सच्चा चैन मिल रहा है। आप सभी का हम आह्वान करते हैं, आइए और अपने परम पिता के प्यार का अनुभव कीजिए। वे मात पिता हैं, उनकी पालना लीजिए। ओम शांति।
सचमुच परमात्मा की महिमा सुनते रहें, सुनते रहें, सुनते रहें, ऐसी ही इच्छा होती है। कोई और कार्य करके व्यक्ति थक जाता है, लेकिन ईश्वर के बारे में जो श्रवण है वो मन को अनंत सुकून देने वाला है, शक्ति देने वाला है। और महिमा भी तो उनकी अपरंपार है ना। इसीलिए कहा ही गया है कि सारे सागर को स्याही बना लो, जंगल को कलम बना लो, सारी धरा को कागज बना लो, फिर भी उनकी महिमा का पार नहीं पाया जा सकता। ऐसी ही सुंदर महिमा करते हुए brahma kumaris के भाई बहनें खुद को भी महिमा योग्य बना रहे हैं और यही कामना रखते हैं कि सभी ईश्वर को सही सही रूप में जानकर खुद भी महिमा के योग्य बने, श्रेष्ठ बने। और इसीलिए वो सुंदर सेवा कार्य जन जन तक जाकर करते रहते हैं। आइए देखते हैं पीस न्यूज हाइलाइट्स में ईश्वरीय सेवाओं को, brahma kumaris की सेवाओं को।
प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के मीडिया प्रभाग द्वारा दिल्ली में तेरह फरवरी को अखिल भारतीय समाधान मूलक मीडिया अभियान का शुभारंभ हुआ। इस मीडिया अभियान के शुभारंभ समारोह को संबोधित करते हुए कार्यक्रम के मुख्य अतिथि आई I M C के महानिदेशक प्रोफेसर संजय द्विवेदी ने कहा कि आज समाज में जो चौतरफा नैतिक मूल्यों की गिरावट हुई है, उसकी रोकथाम के लिए आध्यात्मिक मूल्यों की पुनर्स्थापना तथा जन जागृति की आवश्यकता है।
समाज में सब बुरा बुरा हो रहा है ऐसा मानना भी ठीक नहीं है, सब कुछ अच्छा हो रहा है ऐसा मानना भी ठीक नहीं है। पर हम जब लगातार बुरे बुरे का जिक्र करते हैं और अच्छाइयों को नज़रअंदाज करते हैं तो समाज में एक तरह की नकारात्मकता पैदा होती है।
इस अभियान का अन्य एक सहभागी संस्था कुशाभाऊ ठाकरे पत्रकारिता विश्वविद्यालय भोपाल के उपकुलपति प्रोफेसर बलदेव भाई शर्मा ने कहा कि समाधान नकारात्मकता से नहीं सकारात्मकता से होती है और यही कार्य ब्रह्मा कुमारी संस्था राजयोग की शिक्षा देकर कर रहा है।
समाधानकारक पत्रकारिता से समृद्ध भारत की ओर इस अभियान की टैगलाइन।
दूरदर्शन के महानिदेशक श्री मयंक अग्रवाल जी ने वीडियो कॉल के द्वारा अपना संदेश दिया।
अब जब मीडिया में, टेलीविजन डिबेट में चर्चाएं होती है, क्या वो चर्चाएं किसी सकारात्मक निष्कर्ष की तरफ पहुंचती है क्या? कोई सार्थक निष्कर्ष की तरफ पहुंचती है क्या?
ब्रह्मा कुमारी संस्था के गुरुग्राम स्थित ओम शांति रिट्रीट सेंटर की निदेशिका राजयोगिनी bk आशा ने कहा कि मीडिया वाले अक्सर लोगों का ध्यान समस्याओं की ओर करते हैं और अब जरूरत है समस्याओं को उजागर करने के साथ साथ समाधान की तरफ भी ध्यान आकर्षण कराएं।
कि सलूशन के लिए हम समझते हैं कि एक जो लोग पोजीशन में हैं, पावर में हैं, उनके पास उस चीज़ का सलूशन है। परंतु मेरा मानना ऐसा है, अनुभव ये कहता है कि केवल सलूशन उनके पास नहीं, परंतु हम सब जो समस्या से गुजरते हैं, हम सबके पास भी सलूशन होता है।
अपने आशीर्वचन में दिल्ली, हरियाणा व यूपी स्थित सौ से अधिक ब्रह्मा कुमारी राजयोग केंद्रों की निर्देशिका राजयोगिनी bk शुक्ला ने कहा कि जब तक मन वचन कर्म में पवित्रता, सद्भाव व सहयोग की भावना जागृत नहीं होती है, तब तक भारत समृद्ध नहीं हो सकता।
समृद्ध भारत को लाने के लिए, स्वर्णिम संसार को लाने के लिए हमें पहले अपनी मनोस्थिति को उज्जवल करना होगा, सशक्त करना होगा। जब तक हमारी मनोस्थिति उज्जवल नहीं हुई है, सशक्त नहीं हुई है, हमारे अंदर मन वचन कर्म की पवित्रता नहीं आई है, हमारे अंदर सद्भाव और सद्भावना नहीं जागृत हुई है, तो हम एक समृद्ध भारत का निर्माण नहीं कर सकते।
मित्रों, कहीं मैंने एक सुंदर सी पंक्ति पढ़ी थी कि तुम चिंता मत करो, मैं हूं ना, और नीचे लिखा हुआ था तुम्हारा परम पिता। सचमुच कितना सुकून और संबल मिलता है ना इस वाक्य को पढ़कर, इसे अपने जेहन में रखकर। हम आज इसे अपने मन मस्तिष्क में रखें कि चाहे कुछ भी हो, परमात्मा तो है ना, वो है तो हम सुरक्षित हैं, वो हैं तो जीवन सफल है, वो है तो हमारा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इस भावना और विश्वास के साथ यदि हम अपनी दिनचर्या में आगे बढ़ें तो सचमुच मन प्रफुल्लित रहेगा, आनंदित रहेगा, और यही हमारी कामना आप सभी के लिए है। तो आप सब आनंदित रहें, प्रफुल्लित रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ नमस्कार, ओम शांति।
जीवन के सब रंग, सब रंग, सब रंग।